जय हिंद दोस्तों, आपने ऑटो स्वीप के बारे में सुना होगा, ऑटो स्वीप सुना तो होगा, कई वीडियो भी देखा होगा, बहुत सारे लोग आपको बताए भी होंगे, लेकिन इसको करना कैसे है इसके बारे में डिटेल्स जानकारी, नॉलेज जो होता है डिटेल्स क्या होता है, कितना पैसा अकाउंट पे है तो करा सकते हैं, किस किस अकाउंट में करा सकते हैं, इसके बारे में पूरा डिटेल्स जानकारी देने जा रहा हूँ। बहुत कम समय में बताऊंगा इसको। देखिए, ऑटो स्वीप एक ऐसा सिस्टम है जिसके जरिए आपका जो Saving Account है, बचत खाता, चाहे जनधन खाता है, चाहे करेंट अकाउंट है, किसी भी अकाउंट पर आप पैसा रखते हैं और एक्स्ट्रा पैसा आपका पड़ा रहता है, तो उस पर जानते ही है कि Saving Account हो, करेंट अकाउंट हो, जनधन अकाउंट, कितना परसेंट मिलता है इंटरेस्ट। करेंट अकाउंट की बात करें तो एक रुपया भी इंटरेस्ट करेंट अकाउंट में नहीं मिलता है, जिसे चालू खाता कहते हैं। एक रुपया भी नहीं, चाहे आप करोड़ों रुपया लेन देन कर ले, चाहे उस पर रखें, एक रुपया भी इंटरेस्ट करेंट अकाउंट में नहीं मिलता है। रही Saving Account के बात, तो सभी बैंकों का अलग अलग इंटरेस्ट, किसी का एक परसेंट, किसी का दो परसेंट, किसी का तीन परसेंट, इससे ज़्यादा है नहीं। अब आपको बता दूं कि जनधन खाता पर भी वही सेम सिस्टम है, वो भी ईयरली एनुअल। लेकिन आपको बता दूं कि फिक्स डिपॉजिट जिसे एफडी कहते हैं, तो एफडी का इंटरेस्ट अगर आपको चालू खाता में मिलने लगे, बचत खाता में मिलने लगे, जनधन खाता में मिलने लगे, तो कैसा रहेगा, उसे ही कहते हैं ऑटो स्वीप। अब इसको करना क्या है, बहुत आसान, बहुत आसान है, इतना आसान है कि आप सोच भी नहीं सकते। पहले समझ लीजिए कब करना है। देखिए, होता क्या है कि जैसे अकाउंट पे कोई कोई बंदा है जिसको पैसे की आवश्यकता नहीं होती है, तो Saving Account पर पैसा है पचास हजार, एक लाख, पचहत्तर हजार, दो लाख, तीन लाख, ऐसे ही पड़ा रहता है, छोड़े रहते हैं अपना, जब जरूरत पड़ेगा निकालेंगे, नहीं जरूरत पड़ेगा नहीं निकालेंगे, है वहाँ पे सेफ्टी से पड़ा हुआ है। तो सेफ्टी से तो पड़ा हुआ है, लेकिन वहाँ पे क्या इंटरेस्ट तो मिल नहीं रहा है। इंटरेस्ट कौन सा मिल रहा है, वही मिल रहा है जो Saving Account पे मिलता है। अब साल में एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट आपको मिल रहा है, उससे क्या होने वाला है? आपका पच्चीस हजार, पचास हजार उस पर पड़ा हुआ है, साल में तीन परसेंट, जबकि महीने में कम से कम तो एक परसेंट मिलना चाहिए, साल का बारह परसेंट नहीं, आठ परसेंट ही मिलना चाहिए। तो आपको बता दूं ये फैसिलिटी बैंक दे रखी है, लेकिन लोग को बैंक बताएगा क्यों, वो अपना नुकसान तो करेगा नहीं। तो वो आपको अगर जानकारी है तो आपको खुद बैंक जाना होगा, खुद बैंक जाके खुद बैंक वालों को कहना होगा कि भाई मेरे अकाउंट में पचास हजार, एक लाख रुपया पड़ा हुआ, आप इसे ऑटो स्वीप में कन्वर्ट कर दे ताकि मुझे फिक्स वाला इंटरेस्ट मिले। अब होता क्या है कि आप, आपको बैंक जाना है अपने अपने बैंक में जहाँ अकाउंट है, और वहाँ करना क्या है कि वो एक आपको फॉर्म देंगे, फॉर्म देंगे और वहाँ पे ऑटो स्वीप का फॉर्म भर के आपको दे देना है, सिग्नेचर करके, छोटा सा फॉर्म है, उसको कोई डिटेल्स भरना नहीं है, सारा चीज अकाउंट नंबर भर के और अपना डिटेल्स भर के दे देना है। क्योंकि डॉक्यूमेंट्स आपका लगा हुआ है तो दोबारा डॉक्यूमेंट्स वगैरह कुछ लगना है नहीं, आप दे देंगे उनको। क्या है, आपके अकाउंट पर जो पैसा रहेगा, जो लिमिट से ज़्यादा पैसा रहेगा, वो ऑटो स्वीप में चला जाएगा। अब ऑटो स्वीप का मतलब है कि वो फिक्स्ड डिपॉजिट का इंटरेस्ट आपको मिलने लगेगा, एक तरह से बाकी बचा हुआ पैसा फिक्स्ड डिपॉजिट में चला जाएगा।
अब आपको बता दूं, उस पर है कि आपका एफडी वाला इंटरेस्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगा। जो फिक्स्ड डिपॉजिट पर इंटरेस्ट मिलता है वो इंटरेस्ट मिलना चालू हो जाएगा आपके Saving Account पर। मतलब कि छः परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट, नौ परसेंट ऐसे इंटरेस्ट आपको एनुअल मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अब बहुत सारे लोगों के मन में ये होगा कि भाई वो तो ऑटो स्वीप मैंने कर दिया, अब बीच में जरूरत पड़ेगा पैसा कैसे निकालेंगे, वो तो फिक्स हो गया। लेकिन मैं आपको बता दूं वो आपके Saving Account से ही जुड़ा रहता है, Saving Account में ही रहता है एक तरह से। जैसे आप पैसा निकालते हैं वैसे ही एटीएम से पैसा निकाल सकते हैं, जब मन करे तब उस पैसे को निकाल सकते हैं। मतलब कि जब तक पड़ा रहेगा तब तक फिक्स डिपॉजिट वाला इंटरेस्ट उस पर मिलेगा, जब निकाल लेंगे तो खाली हो जाएगा। तो अकाउंट पे, Saving Account पर जब तक पैसा रहेगा फिक्स डिपॉजिट वाला आपको इंटरेस्ट मिलता रहेगा, जरूरत पड़ेगा जब जरूरत पड़ेगा Saving Account की तरह, करेंट अकाउंट की तरह, जनधन खाता की तरह जब जरूरत पड़े निकाल सकते हैं, एटीएम से निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसके लिए किसी प्रकार का कोई फॉर्म भरना नहीं है, वो Saving Account पे ही पैसा रहता है, एक तरह से Saving Account से लिंकेड ही रहता है, इंटरेस्ट मिलता है एफडी वाला, तो उसे ऑटो स्वीप कहते हैं। अब इसके लिए बता दूं कि ये नहीं कि किसी पार्टिकुलर बैंक में ऐसा है, हर बैंक में ये सिस्टम, नाम अलग-अलग हो सकता है लेकिन हर बैंक में ये सिस्टम है, चाहे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो, आईसीआईसीआई बैंक हो, एचडीएफसी हो, तो सब में अलग-अलग नाम से इसको जाना जाता है, लेकिन आमतौर पर इसे ऑटो स्वीप ही कहते हैं। अब देखिए प्राइवेट जो बैंक है, जैसे आपको बता दूं आईसीआईसीआई हो गया, एचडीएफसी हो गया, इन लोगों का कुछ कंडीशन है इसको लेकर, बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं है इसको लेकर कंडीशन। कंडीशन क्या है कि उस सभी बैंकों में ऑटो स्वीप तभी होता है, जैसे Axis bank, ICICI bank, HDFC bank, उसमें ऑटो स्वीप तभी आप कर सकते हैं जब आपके अकाउंट में कम से कम पच्चीस हजार रुपया हो, और पच्चीस हजार से ऊपर का जो रकम होगा वो ऑटो स्वीप में आपका डलेगा, क्योंकि बड़ी बैंक है और कम से कम दस हजार रुपये से Saving Account ही खुलता है, तो उसका सिस्टम अलग है। रही सरकारी बैंक की बात, एसबीआई हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, इंडियन बैंक हो गया, केनरा बैंक हो गया, ये सभी बैंक जो सरकारी बैंक है तो इसका सिस्टम अलग है। यहाँ पर सभी का अलग अलग नियम है। किसी में पाँच हजार से ऊपर रकम है तो उसको ऑटो स्वीप कर सकते हैं, किसी में दस हजार से ऊपर रकम है तो ऑटो स्वीप कर सकते हैं। तो इस तरह का रकम है, लेकिन दस हजार के आसपास है। लेकिन प्राइवेट बैंकों में, ज्यादातर बैंकों में पच्चीस हजार से ऊपर आपका रकम है तभी ऑटो स्वीप आप कर सकते हैं। पच्चीस से ऊपर जो भी पैसा आपका रहेगा वो ऑटो स्वीप में चला जाएगा और उस पर एफडी वाला इंटरेस्ट मिलता रहेगा। पैसा जब मन करे उसको निकाल सकते हैं, चाहे एटीएम से ही क्यों नहीं सही। देखिए आपको बता दूं कि ये आपको ऑटो स्वीप लेने के लिए जरूरी नहीं कि बैंक में ही जाए। अगर आपको नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करने आता है, मोबाइल बैंकिंग का इस्तेमाल करने आता है, जैसे ऐप के द्वारा जो लेन देन होता है, उसमें भी सारे बैंक अपना फीचर दे रखी है, सिस्टम दे रखी है। चाहे एसबीआई का योनो ऐप हो गया, एचडीएफसी का, आईसीआईसीआई का, बहुत सारे जितने बैंक हैं सबके ऐप में जाएंगे तो ऑटो स्वीप का आपको सिस्टम आएगा और वहीं से भी आप ऑटो स्वीप मोड ऑन कर सकते हैं, आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो वहां से भी आप कर सकते हैं, ये फैसिलिटी ले सकते हैं। ये जरूरी नहीं कि बैंक में जाकर फॉर्म फॉर्म उसके लिए भरने के लिए मैं बोला हूँ जिनको इन सभी चीज़ों की जानकारी नहीं है, वो मोबाइल बैंकिंग का इस्तेमाल नहीं करते हैं, फ़ोन बैंकिंग का इस्तेमाल नहीं करते हैं, इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल नहीं जानते हैं, उन लोगों के लिए कि बैंक में जाकर अपना ये सिस्टम इनेबल करवा सकते हैं। तो दोस्तों बाकी जो एक्स्ट्रा पैसा आपके खाते पर पड़ा हुआ है, जो पड़ा रहता है छः महीना, एक साल, दो साल, तीन साल, आपको ज़रूरत नहीं पड़ता है, तो उसको आप ऑटो स्वीप मोड में जरूर करा लें ताकि आपको अच्छा खासा इंटरेस्ट मिल जाए, आपका पैसे का सही इस्तेमाल हो सके। दोस्तों आप जानते हैं कि समय समय पर मैं इसी प्रकार का बैंकिंग से संबंधित इंश्योरेंस हो गया, लोन हो गया, फाइनेंस हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया, पोस्ट ऑफिस, बहुत सारे टॉपिक पर वीडियो देता हूँ जो आपके फायदे का होता है। तो अगर आपको इस तरह का कोई वीडियो चाहिए, किसी टॉपिक पर चाहिए, तो आप भी कमेंट बॉक्स में लिखिए ना, आपके टॉपिक पर भी वीडियो बनाऊंगा। जैसे ये भी किसी का कमेंट था, मैंने उस पर वीडियो बना दिया। तो जानकारी आपको देता रहूंगा, आपको अवेयर करने के लिए, अवेयरनेस करने के लिए ये चैनल है। भरोसा रखिए, सब्सक्राइब कीजिए, बगल में बेल घंटी उसको भी दबा लीजिए। पुराने सब्सक्राइबर है तो धन्यवाद दे रहा हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए मुद्दे के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।